नमस्कार, मैं दौलत शर्मा और आप देखना शुरू कर चुके हैं SPN9news। कल बिहार में एक बड़ा दिन होने वाला है। कल 12 फरवरी है और यहाँ पर नीतीश कुमार ने जो नया गठबंधन एनडीए के साथ बनाया है, आरजेडी को धोखा देने के बाद कल उसकी अग्नि परीक्षा है। लेकिन कहा जा रहा है कि इस अग्नि परीक्षा से पहले लगातार जेडीयू के विधायकों को खरीदने की या फिर उनकी शिफ्टिंग की तैयारी यहां पर चल रही है। हालांकि इस बात की कोई पुष्टि नहीं की जा रही, इस बात पे कोई मोहर नहीं है, लेकिन जैसे ही तेजस्वी यादव ने कहा कि खेला होने वाला है, उस दिन के बाद से ही यहां पर नीतीश कुमार और उनके विधायक सतर्क नजर आ रहे हैं। लेकिन कहा जा रहा है कि उनके विधायकों को बंद लिफाफे में कुछ पैसों का ऑफर दिया जा रहा है, उनके विधायकों के लिए लाल गाड़ी का इंतजाम किया जा रहा है। आखिर ये लाल गाड़ी की मिस्ट्री क्या है, ये अभी तक समझ में नहीं आई है और आज से ही ये लगातार चर्चाओं में फैल रही है कि एक लाल गाड़ी आएगी और यहां पर जेडीयू के विधायकों को लेकर चली जाएगी। हालांकि इस बात की भी अभी पुष्टि नहीं हुई है कि लाल गाड़ी क्या है, ये लाल गाड़ी किसने भेजी है, ये किसकी साजिश है, कौन यहाँ पर जेडीयू के विधायकों को तोड़ना चाहता है, किसी भी बात की पुष्टि नहीं हुई है। लेकिन लगातार कयास यही लग रहे हैं कि बंद लिफाफे में एक बड़ी धनराशि यहां पर रातों रात जेडीयू विधायकों के पास पहुंचेगी और वो पाला बदलते हुए नजर आएंगे। यानी समर्थन खुद के विधायकों का नीतीश कुमार या नहीं ले पाएंगे। नीतीश कुमार जो कि लगातार राजनीति में बदलते तख्त हैं, यानी लगातार वो अपनी, अ, सीएम कुर्सी बचाने के लिए कभी बीजेपी के साथ, कभी आरजेडी के साथ, कभी मांझी के साथ, तो कभी किसी अन्य दल के साथ रहते हैं। यहाँ पर देखा जाए तो 5 बार विधानसभा चुनाव हुए हैं और उस 5 बार के विधानसभा चुनावों में रिकॉर्ड 9 बार यहाँ पर नीतीश कुमार अकेले सीएम पद की शपथ ले चुके हैं। यानी देखा जाए तो नीतीश कुमार बिल्कुल भी टिकाऊ नेता नहीं माने जाते और अब उनके विधायकों पर भी बड़ा खतरा आ रहा है ठीक फ्लोर टेस्ट से पहले। तो देखना होगा कि क्या 12 तारीख से पहले 11 तारीख की रात को यहाँ जेडीयू विधायक गायब होते नजर आएंगे या फिर उनको यहाँ पर करोड़ों की राशि दी जाएगी। बाकी और भी ऐसी खबरें जानने के लिए देखते रहिए SPN9news। धन्यवाद।